Hello students, welcome to your channel Maa Sharda coaching. और आप हैं Navodaya Vidyalaya की क्लासेस में। और देखिए, पहला जो हमारा चैप्टर चल रहा था संख्या पद्धति, उसका जो हमारा जो बुक है जो हम बनाने जा रहे हैं, बहुत सारी बुक्स का एक मतलब कि चार से पाँच हज़ार सवालों की एक किताब, तो अब हम उसी की तैयारी आपको कराएंगे और उसी बुक से ही आपको पढ़ाएंगे। जैसी ही बुक तैयार हो जाएगी वो पब्लिकली आप सभी के लिए लॉन्च कर देंगे। तो फिलहाल देखिए उसके जो आपको जो संख्या पद्धति आपका फर्स्ट चैप्टर है, तो इसमें आपको पता है कि भाई हमारे पास जो नंबर्स होते हैं, अभी हम जो पीछे पढ़ा कि भाई हमारे पास वन टू थ्री ये सब नंबर होते हैं, तो इन सबको मैंने बताया था आपको कि हम इनको एक ग्रुप में बदल मतलब इनको ग्रुप में डिवाइड कर देते हैं। तो उन्हीं में से देखो आपको मैं डेफिनेशंस बता रहा हूँ कुछ, आप उनको ध्यान में रखिए। देखिए सबसे पहले आती है आपकी नेचुरल नंबर, जिन्हें हम प्राकृतिक संख्या कहते हैं। तो एक से शुरू होकर गिनती में आने वाली संख्याएं प्राकृतिक संख्याएं कहलाती हैं, जैसे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ इत्यादि। देखिए इसी में ही मैं आपको इसी के एमसीक्यू क्वेश्चन, बहुविकल्पीय क्वेश्चन जो Navodaya Vidyalaya में आते हैं वो मैंने इसमें रखे हैं। अभी मैं आपको जैसे ही इसकी परिभाषाएं मैं आपको बता-, बताने के बाद क्वेश्चंस पर लेकर चलेंगे इसी video में, तो बने रहिए और लास्ट तक देखिए। देखिए मैं आपको पूरी एश्योरिटी करता हूं कि यदि आप video को प्रॉपर और आप हर सवाल को समझने की कोशिश करेंगे तो आपका पक्का Navodaya Vidyalaya में सिलेक्शन होगा। देखिए और अब आप देख लीजिए अगला पूर्ण संख्या है। तो प्राकृतिक संख्याएं में जब शून्य को सम्मिलित कर लिया जाता है, मतलब अभी जो हमने प्राकृतिक संख्याएं पढ़ी कौन कौन सी होती हैं, वन टू थ्री, जो वन से स्टार्ट होती हैं। अब यदि हम उसमें जीरो और ऐड कर लें, मतलब जीरो वन टू थ्री, तो ये सब हमारी पूर्ण संख्याएं हो जाती हैं जिन्हें हम होल नंबर कहते हैं। तो देखिए अगला सम संख्याएं जिन्हें हम इवन नंबर्स कहते हैं, तो वे प्राकृतिक संख्याएं जो दो या दो से अधिक, अ, सॉरी जो दो से भाग देने पर पूर्णतः विभक्त हो जाती हैं, जैसे मतलब डिवाइड हो जाती हैं, जैसे उसमें ज-, कुछ शेष नहीं बचता है, कुछ रिमाइंडर नहीं बचता है। जैसे मैं बाई चांस सोलह ले लूँ, सोलह को मैं टू से डिवाइड करूँ, टू एट जा सिक्सटीन, तो यहाँ पे क्या बचा जीरो, तो जिसमें कुछ भी रिमाइंडर नहीं बचता है और जो हमारे दो से पूरी तरह कट जाती हैं, ऐसी संख्याएं क्या कहलाती हैं स्टूडेंट्स, हमारी सम संख्याएं कहलाती हैं। उसके बाद आपके आती हैं विषम संख्याएं, वे प्राकृतिक संख्याएं जो दो या दो से भाग देने पर पूर्णतः विभक्त न हो तथा कुछ शेष बच जाए, उन्हें हम विषम संख्या कहते हैं। जैसे मैं फिफ्टीन को टू से डिवाइड करूं, टू सेवन जा कितना होता है फोर्टीन, यहाँ पे कितना बच गया एक बच गया, तो जिसमें कुछ ना कुछ आपका रिमाइंडर बच जाता है वो हमारी क्या कहलाई जाती हैं, हमारी विषम संख्याएं कहलाई जाती हैं। ओके स्टूडेंट्स, इसके बाद हमारी आती हैं इसमें धनात्मक संख्याएं, जिन्हें हम पॉजिटिव नंबर्स भी कहते हैं, ठीक है ना, जिनको स्टूडेंट्स क्या कहते हैं, हम पॉजिटिव नंबर कहते हैं। तो वे संख्याएं जो धन मतलब पॉजिटिव चिन्ह के साथ दर्शाई जाती हैं उन्हें धनात्मक संख्या कहते हैं। जैसे plus three, plus five, plus seven, plus nine, बहुत सारी होती हैं, ठीक है ना, वो सब हमारी धनात्मक संख्याएं कहलाई जाती हैं। अगला हमारा है ऋणात्मक संख्याएं, मतलब नेगेटिव नंबर। तो नेगेटिव नंबर हमारे वो नंबर होते हैं जो वे संख्याएं होती हैं जो ऋण चिन्ह के साथ मतलब माइनस चिन्ह के साथ वो दर्शाई जाती हैं, उन्हें ऋणात्मक संख्याएं कहते हैं। जैसे minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, E T C, okay, इत्यादि। उसके बाद आता है पूर्णांक। देखिए यदि मैं इन धनात्मक और ऋणात्मक संख्याओं को एक साथ मैं यदि लिख लेता हूं तो वो हमारी पूर्णांक कहलाई जाती हैं। तो प्राकृतिक संख्याओं में शून्य तथा ऋणात्मक संख्याओं को सम्मिलित किया जाए तो पूर्णांक बनता है। ये भी आपका इंपॉर्टेंट होता है। देखिए आपको, क्योंकि आप एमसीक्यूज करने जा रहे हैं, आपको उसको प्री नॉलेज आपके लिए होनी चाहिए। हालांकि मैं एक वीडियो में दे चुका हूँ, लेकिन अब क्योंकि हम दोबारा शुरू से हम अब हमारी जो बुक है उसी को हम आपको तैयार करके देने, देने जा रहे हैं, तो इसलिए ये भी आपको पढ़ना जरूरी है। मैं अभी बहुत जल्दी मैं इसको फिनिश कर रहा हूँ, उसके बाद आपके एमसीक्यू लेके चलेंगे। उसके बाद आती हैं आपकी परिमेय या फिर भिन्न संख्याएं, जिन्हें हम रेशनल नंबर कहते हैं या फिर फ्रैक्शन नंबर कहते हैं। तो देखिए वो हमारे कौन से होते हैं, यदि किसी संख्या को p बटे q के फॉर्म में लिख लिया जाता है, जहाँ पे q जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, तो ऐसी संख्याएं हमारी परिमेय संख्याएं कहला कहलाई जाती हैं। बहुत अच्छे, मुझे लगता है यहाँ तक आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। तो देखिए इसके बाद जो हमारी सीरीज आती है इन नंबर्स में, वो हमारी आती है अपरिमेय संख्या होगी, ठीक है ना। ऐसी संख्याएं यदि किसी को हम उसे भिन्न के रूप में नहीं लिख सकते, मतलब जिसके अंश और हर एक पूर्णांक नहीं होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, अपरिमेय संख्याएं कहते हैं। जैसे under root two, under root three, ये सब हमारे क्या आते हैं, ये सब हमारी अपरिमेय संख्या में आते हैं। कई बार क्वेश्चंस आ जाते हैं, आप लोग नहीं बता पाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। उसके बाद हमारा होता है वास्तविक संख्याएं, मतलब अब ये जो जितनी की जितनी हमने संख्याएं पढ़ी, कौन कौन सी, परिमेय और अपरिमेय, दोनों संख्याओं को यदि मैं एक जगह रख दूं, एक बैग में डाल दूं, तो वो बैग किस चीज़ का कहलाया जाएगा, वास्तविक संख्याओं का। उसमें कौन कौन सा आपका हो सकता है, माइनस टू भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है, मतलब जितनी भी अब तक हमने पीछे संख्या पढ़ी सभी को यदि आप एक बैग में डाल दें तो आपका बैग जो कहलाएगा वो वास्तविक संख्याओं का कहलाया जाएगा, रियल नंबर का कहलाया जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, ठीक है।
अब देखिए आपका है इसमें अगला ऋण या अभाज्य संख्याएं। तो देखिए एक से बड़ी ऐसी प्राकृतिक संख्याएं जो आपको, जिन्हें प्राइम नंबर आप कहते हैं, प्राइम नंबर आपके वो नंबर होते हैं जो किसी के टेबल में नहीं आते हैं, जो मतलब ऐसी प्राकृतिक संख्याएं जो एक या स्वयं से विभाजित हों, ऋण या अभाज्य संख्याएं कहलाई जाती हैं, जैसे दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह और तेरह इत्यादि। ठीक है, अब उसके बाद हमारी जो आती हैं वो भाज्य या फिर यौगिक या फिर संयुक्त या फिर समिष्ट संख्याएं कहलाई जाती हैं, मतलब जो किसी के टेबल में आ जाती हैं, जैसे सोलह है, नौ है, जो हमारे थ्री के टेबल में, फोर के टेबल में ये सब आ, आ रही होती हैं, तो ऐसी संख्याएं हमारी भाज्य संख्या कहलाई जाती हैं। देखिए स्टूडेंट्स, ये जो आप जितनी भी डेफिनेशंस हैं इन्हें आप यदि अपने नोटबुक में लिख लें, क्योंकि यदि आपके पास हमारी बुक नहीं है तो आप उसे नोटबुक में नोट कर सकते हैं, क्योंकि हम अभी आपको जैसी ही बुक हमारी तैयार होगी हम तुरंत आपको उसको पब्लिश करके आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे अमेजोन से, चाहे आप जैसे भी उसे हम मतलब कि पूरा आपके लिए कोशिश करेंगे, क्योंकि दिन और रात लगे हुए हम आपको ऐसी बुक देने में जहां आपको बिल्कुल प्रॉब्लम ना आए। ठीक है स्टूडेंट्स, तो देखिए चलते हैं अगले पेज पर। तो देखिए स्टूडेंट्स, उसके बाद हमारी आती हैं सह अभाज्य संख्याएं। देखिए सह अभाज्य संख्याएं आपकी कौन सी होती हैं, इसको आप देख लीजिए। ये आपकी सह अभाज्य संख्याएं हैं जो जिनमें मतलब कि एक के अतिरिक्त कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं होता है, मतलब जिनका H C F, H C F कहते हैं मैसे को, जिनका यदि हम मैसे निकालें, जिनका हम कॉमन फैक्टर जिसमें कोई ना हो, ऐसी संख्याएं सहभाज्य कहलाई जाती हैं। अभी आपको क्वेश्चन आएगा, मैं इस क्वेश्चन को आपको करके दिखाऊंगा कि कौन सी संख्या को हम सहभाज्य कह सकते हैं। जैसे आप एग्जाम्पल ही ले लीजिए, इसमें आपको नौ और सोलह का एग्जाम्पल लिया गया है। तो देखिए जब आप नौ और सोलह का लेसे निकालेंगे तो नौ एकम नौ, यहाँ पे कितना आ जाएगा पाँच, उसके बाद आपको क्या करना है, सॉरी सात, आप जैसी नौ में करेंगे सात एकम सात बार चला जाएगा। फिर उसके बाद आप क्या करेंगे, फिर आपका दो बज जाएगा। आप दो बजने के बाद सॉरी इसको हम करेंगे, आपका कितना बचेगा, ये आपका इसमें यहाँ, यहाँ दो बच जाएगा। फिर आप उसको सात से आप डिवाइड करेंगे, नहीं नहीं सॉरी स्टूडेंट, इसमें हम कुछ गलती कर गए, हम्म ठीक है, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ सॉरी उसमें गलत गलत कर गए थे, ठीक है ना। आप दो यहाँ पे दो और यहाँ पे सात होगा, तो आप टू थ्री जा कितने बार करेंगे सिक्स, फिर आपका वन बच जाएगा, फिर आपका टू फिर से आएगा, फिर आप टू वन जा टू करेंगे। ये मैं आपको एच सी एफ सिखाऊंगा जब आपका मतलब फैक्टर वाला चैप्टर चलेगा तब मैं सिखाऊंगा, तो वहाँ आपको बताऊंगा कि जिनका एच सी एफ वन आता है, देखो यहाँ पे वन आ रहा है, तो ऐसी संख्या हमारी जो होती है वो सहभाज्य संख्याएं कहलाई जा कहलाई जाती हैं, जिनको को प्राइम नंबर कहते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, देखिए उसके बाद आपकी जो आती हैं वो आपकी आती हैं प्रतिलोम या फिर संयोजी विलोम संख्याएं। तो देखिए ये कौन सी होती हैं इन्हें आपको मैं बता दूं, कई बार क्वेश्चन आएगा और अभी मैं क्वेश्चन कराऊंगा ऐसे। तो देखिए हमसे कहा जाता है जैसे कि माइनस छः का प्रतिलोम बताइए, तो माइनस छः का जो प्रतिलोम होता है उसको हम केवल साइन बदल देते हैं, माइनस छः वाले को प्लस छः लिख देते हैं या फिर नॉर्मल छः लिख दो आप, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद जैसे आपके पास बाई चांस चार लिखा हुआ है तो आपको इसका प्रतिलोम पूछता है तो आप इसका प्रतिलोम माइनस चार बताएंगे। उसके बाद आपका आता है विलोम या गुणात्मक विलोम। तो विलोम या गुणात्मक विलोम में जो आपकी ये संख्याएं होती हैं, जैसे कि मेरे पास x है कोई संख्या, तो इसका हमको जो करना है वो उसका वन अपॉन एक्स कर देते हैं। और यदि मेरे पास कोई जैसे थ्री अपॉन फोर है और इसका हमको विलोम या गुणात्मक प्रतिलोम मतलब कि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स यदि मुझसे पूछता है तो इसको मैं पलट देता हूँ, चार बटे तीन इसका ये होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं जो हमको ध्यान में रखनी है और हमको पता होनी चाहिए। अगले में चलते हैं, हमारा है देखिए उसमें लास्ट वाले में जो इसमें टॉपिक दे रखा है वो कह रहा है निरपेक्ष मान। निरपेक्ष मान जो हमारा होता है वो हमारा होता है चाहे आपकी संख्या माइनस की हो चाहे प्लस की हो, आंसर आपका प्लस में ही आएगा। जैसे हमारे पास बाई चांस माइनस चार है, ये निरपेक्ष मान का साइन होता है जिसे मोड कहते हैं, ठीक है ना, मॉड्यूलस ऑफ फोर, तो ये हमारा फोर आएगा आंसर, ठीक है ना, जो हमारा है फोर। तो ये हमारे इस तरीके से आंसर होता है जो उसका निरपेक्ष मान होता है। निरपेक्ष मान का भी सवाल आ जाता है, मैं भी सवाल आपको कराने जा रहा हूँ, ठीक है। देखिए थोड़ी सी बातें और आपको देख लो, उसके बाद चलते हैं डायरेक्ट टॉपिक पर जो हमारे एमसीक्यूज हैं उनके लिए। तो देखिए हमसे कहता है स्थानीय मान, मैंने बता चुका हूँ आपको स्थानीय मान किस तरीके से निकालते हैं। स्थानीय मान का मतलब क्या होता है, हमारे पास चार छः सात है बाई चांस, उसका चार छः का स्थान मान छः जीरो है, चार का स्थान मान चार के पीछे तीन जी, दो जीरो है, सात का सात है, मतलब वंस टेंस हंड्रेड, ये यही इस तरीके से थाउजेंड टेन थाउजेंड ये उसके स्थानीय मान होते हैं, मतलब प्लेस वैल्यू होती हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे दे रखा है पाँच, दे रखा है ना पाँच सात तीन में तीन का स्थानीय मान कितना है, सत्तर है। ओके स्टूडेंट्स, ठीक है। अगला देखिए एक होता है जातीय मान। जातीय मान में यदि मैं बाई चांस इस छः का जातीय मान पूछा लगूं तो वो छः ही होगा, इस चार का जातीय मान मतलब चार ही होगा। इसे इंग्लिश में फेस वैल्यू कहते हैं और फेस वैल्यू वो वही वैल्यू होती है जो उसका नंबर, जो वो नंबर होता है, ठीक है। उसके बाद आपको आती हैं छोटी या बड़ी संख्याएं बनाने के लिए, वो आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। आपको जब आप one two three four five six seven eight nine और उसके बाद जैसे ही आप लिखते हैं तो आपका क्या आ जाता है नंबर, आपका टेन आ जाता है। तो जैसे ही आपका टेन आया, आपने क्या है वो नाइन के बाद आपका कितना आ गया टेन, तो टेन कितने कितने नंबर हैं, टू, वन और जीरो। नाइन में कितने थे वन। तो देखिए एक नंबर की जो आपकी सबसे छोटी संख्या होती है वो वन होती है और उसके बाद दो नंबर की सबसे छोटी संख्या आपकी टेन होती है। इसी तरीके से वन नंबर की जो आपकी सबसे बड़ी संख्या है एक न, एक नंबर की वो आपकी नौ होती है और दो नंबर की सबसे छोटी संख्या नौ नौ होती है। इसी तरीके से आपकी तीन नंबर की सबसे छोटी संख्या आपकी सौ होती है और तीन नंबर की सबसे बड़ी संख्या आपकी नौ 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 होती है, नाइन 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 होती है। इसी तरीके से अब हम चलते हैं एमसीक्यूज पर आपके क्वेश्चंस पे। इसके बाद अब हम लोग लगातार 200 क्वेश्चन, हम 200 प्लस क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे, उसके बाद ही हम नेक्स्ट टॉपिक लेंगे। तो चलते हैं सवालों पर।
इसे एक प्रकार से आप इस वीडियो को हमारा जो किताब है, जो हमारी बुक है, आप उसका सॉल्यूशन कह सकते हैं, क्योंकि इसी तरीके से हम, क्योंकि अभी उसको सॉल्यूशन आपको तैयार करके नहीं देंगे, हम आपको सॉल्यूशन हमारे यही यूट्यूब के वीडियो के थ्रू आपको वो देखना होगा। तो देखिए, सबसे पहले हमारा प्रश्न है, हमारा जो Navodaya Vidyalaya में आते हैं वो आपका एम सी क्यूज टाइप आता है, एम सी क्यू बेस आता है। आपको चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं एक क्वेश्चन के, आपको एक ऑप्शन आपको करेक्ट टिक करना होता है। नेगेटिव मार्किंग आपकी होती नहीं है, तो इसलिए आपको बनता नहीं है कि आप एक भी क्वेश्चन छोड़ के आएँ, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि हमारे द्वारा किया गया आंसर भी कभी-कभी सही हो जाता है और एक नंबर से ही हम लोग सिलेक्शन और बिना सिलेक्शन के लिस्ट में रह जाते हैं या हमारा सिलेक्शन हो जाता है। तो स्टूडेंट्स, एक भी क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है, क्योंकि यदि आप हमारे साथ तैयारी करेंगे हम आपको एक भी क्वेश्चन छोड़ने नहीं देंगे। तो जैसा आपको दिया हुआ है, इसमें पहला क्वेश्चन आपको बताया जा रहा है कि भाई इसमें आपका जो है कि ये देखो आपको eight seven five four three zero one को आपको कह रहा है कि शब्दों में लिखना है, इसका नंबर नेम लिखना है। तो नंबर नेम लिखने के लिए आपको इसमें कह रहा है कि देखिए सबसे पहले आप जो ये लिखा हुआ है इसको आपको एक काम करना है, सतासी चौवन तीन सौ एक। तो देखिए आपको जितने भी यहाँ पे सिस्टम देखे गए हैं, मैंने आपको बताया कि सिस्टम हमारे दो तरीके के होते हैं, एक इंडियन सिस्टम होता है, एक इंटरनेशनल सिस्टम होता है। इंडियन सिस्टम क्या होता है, जो हमारा भारतीय पद्धति होती है। भारतीय पद्धति में हम लोग जो पढ़ते हैं वो हम इकाई, ढाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़, अरब, दस अरब पढ़ते हैं। लेकिन जो हमारी इंटरनेशनल पद्धति होती है, जो हमारे इंटरनेशनल सिस्टम होता है, उसमें हम लोग जो पढ़ते हैं हम इकाई, ढाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, सौ हज़ार, मिलियन, दस मिलियन, सौ मिलियन, इस तरीके से हम लोग पढ़ते हैं। इंग्लिश में उसको कहें तो आप ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, crore, ten crore Indian system में पढ़ते हैं। और जो ones, tens, million, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand और हंड्रेड थाउजेंड, उसके बाद आपका बिलियन, उसके बाद आपका मिलियन, टेन मिलियन और हंड्रेड मिलियन और billion, ten billion, hundred billion, इस तरीके से हम लोग आगे पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो ये हमारी जो पद्धति है उसी के अनुसार हमको यहाँ पे करना है। तो देखिए सबसे पहले ऐसे सवाल में आपको कोई भी, क्योंकि ऐसे सवाल में आप नंबर आप अपना जल्दी गवा बैठते हैं। क्यों? आप सोचते हैं सवाल बहुत आसान है, लेकिन आप लोगों को वो गड़बड़ कर देते हैं। सबसे पहले हमें कुछ नहीं करना है, हमको इंडियन सिस्टम में तीन के बाद कोमा लगा लेना है, एक, दो और तीन, ये जो संख्याएँ चमक रही हैं। उसके बाद आप दो दो के बाद कोमा लगा लीजिए, इससे आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो देखिए आप इसको यहाँ से पढ़ना स्टार्ट कीजिए, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand और उसके बाद आपका क्या है, लैख, टेन लैख। तो आपका क्या हुआ, तो कोई सतासी, एट्टी सेवन लैख है, eighty seven lakh fifty four thousand और थ्री हंड्रेड वन, ये आपका वो नंबर है जो आपको पता होनी चाहिए। इसमें सतासी लाख चौवन हज़ार तीन सौ एक, तो सतासी, सतासी लाख चौवन हज़ार तीन सौ एक जो आपका जो ऑप्शन है वो आपका, ये देखिए आपका ऑप्शन जो आपका थर्ड वाला ऑप्शन है, ये आपका इसमें फिट बैठ रहा है, क्योंकि देखो ये आपको कह रहा है कि सतासी लाख चौवन हज़ार तीन सौ एक ये आपकी नंबर है, ये आपकी संख्या है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो देखिए चलते हैं सेकंड क्वेश्चन हमारा जो क्या कह रहा है, वो कह रहा है कि तेरह लाख तीन सौ सात को अंकों में लिखने पर निम्नलिखित में से कौन सा रूप होगा। मतलब आपको thirteen lakh three hundred seven को लिखना है। तो देखिए आपको जब भी ऐसा सवाल आता है आपको क्या करना है, आपको ये लिख लेना है ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh. ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखिए क्या कह रहा है, थर्टीन लाख, तो आप दोनों लाख के नीचे थर्टीन को लिख दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको करना है कि थर्टीन आपने लिख लिया है, उसके बाद आपको करना है कि थर्टीन लाख थ्री हंड्रेड सेवन मतलब तीन सौ सात, तो इसका मतलब आपका जो हंड्रेड वाला है यहाँ पे कुछ नहीं है, उसको आपको जीरो लिख देना है। उसके बाद आपका कह रहा है तीन सौ सात, तो तीन सौ सात आप नॉर्मली लिख सकते हैं। तो जो आपका वो देखिए इसमें ऑप्शन कौन सा वाला सही है, तो आपका देखिए थर्टीन के बाद टू जीरो और उसके बाद थ्री जीरो सेवन, ये आपका जो ऑप्शन है ए वाला वो आपका सही है, वो आपका करेक्ट है। तो देखिए थर्ड क्वेश्चन में क्या कह रहा है, थर्ड क्वेश्चन को देख लेते हैं। थर्ड में कह रहा है कि फोर जीरो नाइन वन तथा ए दो से बनने वाली आपको पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या निम्नलिखित में से कौन सी होगी। तो देखिए स्टूडेंट्स, आपको कह रहा है कि आपको एक तो फोर का इस्तेमाल करना है, आपको किसका करना है, फोर का, जीरो का, नाइन का, वन का और टू का आपको यूज़ करना है और आपको फाइव डिजिट की ग्रेटेस्ट नंबर बतानी है, बड़ी से बड़ी संख्या बतानी है। तो देखिए आप जैसे ही फाइव डिजिट की ग्रेटेस्ट नंबर बताएंगे तो आपका क्या आएगा इसमें फोर जीरो नाइन वन और तथा टू, तो पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या बतानी है। तो देखिए जब भी हम सबसे छोटी संख्या बनाते हैं इसमें हम सबसे छोटा अंक ढूंढते हैं। तो देखिए सबसे छोटा आपका जो अंक होगा आप कह सकते हैं कि आपका वो क्या है, जीरो है। लेकिन हम लोग जब छोटी संख्या बनाते हैं तो हम लोग जो ये जीरो होता है उसको पहले नहीं लिखते हैं, क्योंकि उसने हमसे कहा है कि हमें पाँच अंक की बनानी है। जैसे बाई चांस हमने जीरो वन, पहले हम सबसे छोटा लेते हैं, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा और फिर उससे बड़ा। लेकिन देखिए मैंने जैसे ही ये जीरो बाहर लिया है, ये हमारी संख्या चार डिजिट की नहीं कहलाई जाएगी, क्योंकि यदि मैं जीरो वन लेता हूँ तो हमारे वन ही होगा, कभी ये दो अंकों की संख्या नहीं होगी। तो ये इस समय एक दो तीन चार, चार अंकों की है। तो हमें यदि इसे पाँच अंक का करना है तो हमको स्टूडेंट्स क्या करना पड़ेगा, जीरो को एक सबसे छोटी संख्या के बाद में लिखते हैं, उसके बाद हम बाकी के नंबर्स लिखते हैं। यह आपका नंबर्स फॉर्म करने का, नंबर बनाने का तरीका होता है। इस बात को आप थोड़ा ध्यान में रखना है। तो आपका जो इसमें पहला ऑप्शन है वो बिल्कुल गलत होता है। तो आप देख लीजिए one zero two four nine जो आपका डी वाला ऑप्शन है वो आपका सही है। बहुत अच्छे। तो देखिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, तो देखिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उसमें कह रहा है कि भाई पाँच अंकीय बड़ी से बड़ी विषम संख्या जो अंकों तीन पाँच सात नौ तथा जीरो से बनाई जा सकती है। देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है और आप लोग इसमें गलत कर देते हैं। अब गलत कैसे कर देते हैं ये मैं आपको बता दूं। सबसे पहले देखिए आपको क्या कह रहा है कि बड़ी से बड़ी बनानी है पाँच अंकों की, किन किन का इस्तेमाल करना है आपको नंबर्स का, वो आप देख लीजिए। तो नंबर्स हमें दे दिए हैं इसने तीन पाँच सात नौ और जीरो, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आप इसमें बड़ी से बड़ी संख्या बना लीजिए जिससे आपको प्रॉब्लम ना आए। तो आपको सबसे बड़ी संख्या बनाने के लिए क्या करना होता है, सबसे पहले आपको सबसे बड़ी संख्या लिखनी होती है, उसके बाद आपको उससे छोटी संख्या लिखनी होती है, उसके बाद आपको उससे छोटी संख्या लिखनी होती है, फिर आपको उससे छोटी संख्या लिखनी होती है। सही समझ में आया स्टूडेंट्स? फिर आप सबसे छोटी संख्या लिख सकते हैं। लेकिन हमारे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जो हमारा क्वेश्चन कह रहा है ये हमारा वो नंबर नहीं है जो यहाँ कहा गया है, क्योंकि उसने कहा है वो विषम होनी चाहिए, मतलब ऑड नंबर होनी चाहिए। तो ऑड नंबर लाने के लिए आपको ये पीछे वाली जो दोनों डिजिट हैं इनका आप दोनों की जगह बदल दीजिए, प्लेस बदल दीजिए, जिससे हमारी जो संख्या है वो क्या हो जाए, ऑड हो जाए। ऑड वो नंबर होते हैं जो टू के टेबल में नहीं आते हैं या फिर जिनके पीछे zero two four six eight नहीं आता है। तो देखिए अब आपको नंबर है जो आपको इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चाहिए। तो आपका जो nine seven five zero three जो आपका ऑप्शन सी है वो आपका इसमें सही हो गया है। ठीक है स्टूडेंट्स, बहुत अच्छे। तो देखिए आपका स्टूडेंट जो फिफ्थ क्वेश्चन है वो उसमें हमसे कह रहा है पाँच अंकों वाली बड़ी से बड़ी तथा छोटी से छोटी संख्या जो जीरो तीन छः आठ तथा नौ से बनती है उसका अंतर बताना है। मतलब अंतर मैंने आपको बताया था इससे पहली वीडियो में, अंतर का मतलब होता है डिफरेंस, आपको डिफरेंस बताना है, ठीक है ना, आपको डिफरेंस बताना है, मतलब उन दोनों को घटाना है। किसको, जो पाँच अंकों की आपकी बड़ी से बड़ी तथा छोटी से छोटी संख्या वो किन किन का इस्तेमाल करके बननी चाहिए आपकी, जीरो थ्री सिक्स एट और नाइन का इस्तेमाल करके। तो देखिए बनाइए, पहले आपको सबसे बड़ी संख्या बनानी है, उसके बाद आपको उससे छोटी संख्या बनानी है। तो पहले हम बनाते हैं बड़ी संख्या, पहले हम ग्रेटेस्ट नंबर बनाते हैं। तो ग्रेटेस्ट नंबर बनाने के लिए हमको क्या ध्यान में रखना चाहिए स्टूडेंट, पहले सबसे बड़ी संख्या को हम लिखते हैं तो वो क्या है नाइन, उसके बाद क्या है हमारा एट, फिर आपका क्या है उसमें सिक्स, फिर आपका क्या है थ्री, फिर जीरो। ये आपकी ग्रेटेस्ट नंबर हुई। उसके बाद आपको स्मॉलेस्ट नंबर बनानी है। स्मॉलेस्ट नंबर में मैंने आपको भी बताया है जीरो को शुरू में नहीं लिखना है, तो इसका मतलब थ्री पहले आएगा, फिर जीरो, फिर सिक्स, एट और नाइन। चलिए इसका सब्ट्रैक्ट करते हैं क्योंकि हमसे अंतर पूछा गया है। तो देखिए जीरो में से आपको नहीं जाएगा तो टेन में से नाइन गया, वन आएगा, फिर यहाँ ट्वेल्व बच जाएगा, ट्वेल्व में से एट गया, फोर आएगा, यहाँ फाइव। तो देखिए उसके बाद आपको यहाँ पे सेवन आ जाएगा, अब नाइन में से थ्री आपका जाएगा, सिक्स आ जाएगा, तो आपका six seven nine four one, तो आपका देखिए six seven nine four one आपका जो डी ऑप्शन है वो आपका सही है। ठीक है, अब आप सिक्स क्वेश्चन पे आ जाइए। सिक्स क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, सिक्स क्वेश्चन में आपको क्या करना है, सॉरी सिक्स क्वेश्चन में देखिए, आपको कह रहा है पाँच अंकों की बड़ी से बड़ी सम संख्या जो तीन पाँच सात तथा आठ से बनी हो। तो देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपको आपके पहला भी हमने इससे पिछला सवाल करा है उसमें आपको ऑड नंबर बनवा रहा था, लेकिन इसमें आपको सम संख्या मतलब इवन नंबर बनवा रहा है, इवन नंबर बनवा रहा है। इवन में हमें क्या करना है, बस कुछ नहीं, वही चीज़ ध्यान रखनी जो मैंने आपको बताया था। सबसे पहले आपको तीन जीरो पाँच सात तथा आठ का इस्तेमाल करके, ये कहना ना बड़ी से बड़ी, तो आप बड़ी से बड़ी संख्या बना लीजिए। तो बड़ी से बड़ी संख्या बनाने के लिए क्या करते हैं हम, सबसे पहले सबसे बड़ा लिखते हैं, फिर उसके बाद हम लोग क्या करते हैं उससे छोटा लिखते हैं, फिर हम उससे छोटा लिखते हैं, फिर हम उससे छोटा लिखते हैं, और फिर ये, ठीक है ना, ये आपकी बन गई पाँच अंकों की आपकी बड़ी से बड़ी संख्या जो आठ सात पाँच तीन जीरो का इस्तेमाल करके। उसके बाद ये सम संख्या देखिए अपने आप में है क्योंकि पीछे जीरो आ रहा है, तो आपका आंसर यही होगा, यही हमको क्वेश्चन को रोकना होगा। तो आपका आठ सात पाँच तीन जीरो जो आपका ऑप्शन सी है वो आपका करेक्ट है। ओके, तो देखिए इससे अगला सवाल देख लीजिए। अगले सवाल में क्या कह रहा है, एक तीन जीरो नौ सात, ये जो हम इसका, इसकी सहायता से बनने वाली बड़ी से बड़ी संख्या जब एक अंक का प्रयोग केवल एक ही बार किया गया है। ठीक है, तो आप देख लीजिए एक तीन जीरो नौ सात की सहायता से हमें करना है। तो देखिए सबसे पहले हम लोगों को क्या बनानी है, बड़ी से बड़ी, तो हमको क्या करना है, पहले सबसे बड़ी लिखना है। तो सबसे बड़ी नौ है, फिर उसके बाद हमें सात लिखना है, फिर इसके बाद हमें तीन लिखना है, फिर एक लिखना है, फिर हमें जीरो लिखना है। तो ये क्या होगी आपकी बड़ी से बड़ी होगी। तो हमसे यही कह रहा है केवल कि हमको बस बड़ी से बड़ी करना, बाकी तो नॉर्मल सवाल है, इसको हमने कर लिया है। तो देख लीजिए अब हमारा जो आठवां सवाल है फिर से हमारा इसी तरीके का है। वो हमसे कह रहा है कि बड़ी से बड़ी सात अंकों की संख्या तथा छोटी से छोटी आठ अंकों की संख्या का अंतर बताना है। तो देखिए सबसे पहले मैंने आपको बताया था जब मैं इसकी थ्योरी करा रहा था कि आपको बड़ी से बड़ी संख्या कैसे बनानी होती है। ये हमसे कह रहा है कि बड़ी से बड़ी सात अंकों की संख्या, तो बड़ी से बड़ी सात अंकों की संख्या लिख लिए, ग्रेटेस्ट सेवन डिजिट नंबर, तो आपको सात बार नौ लिख लेना है। ठीक है स्टूडेंट्स, सॉरी, हम्म, ठीक है, तो ये हमारे, हाँ, एक एक और नाइन आएगा। ठीक है, अब उसके बाद कह रहा है छोटी से छोटी आठ अंकों की संख्या, तो देखिए स्मॉलेस्ट जो आपकी आठ अंकों की संख्या है वो कौन सी होगी, आपको वन के पीछे सेवन जीरो लगा दे दें, ठीक है, ये आपका हो जाएगा। ठीक है, अब आपको इसमें क्या कह रहा है, इनका अंतर, अंतर का मतलब होता है डिफरेंस, आपको माइनस करना है, तो माइनस कर लीजिए। यहाँ आपको टेन में से नाइन जाएगा, वन आएगा, यहाँ नाइन में से नाइन के जीरो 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 और जीरो, तो हमारा कितना आ गया, वन हमारा आंसर आ गया, जो हमारे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमारा कह रहा है। ठीक है, समझ में आ रहा है ना स्टूडेंट्स? नहीं समझ में आया आप बता देना, मैं आपके लिए बिल्कुल इसी वे में जितना भी ईजी होगा उतना आपको इस किताब को, इस बुक को समझाने की कोशिश करूंगा। ठीक है, और जैसे ही बुक तैयार होती है आपको मैं तुरंत आपके लिए इसको परचेज करने के लिए डाल देंगे। ठीक है, तो देखिए चलते हैं।
अब देखिए हमारे पास है, हमसे कह रहा है कि अगला क्वेश्चन जो है नाइन्थ क्वेश्चन, आपका नाइन्थ क्वेश्चन में कह रहा है तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या में यदि सबसे छोटा विषम अंक जोड़ दिया जाए तो योगफल क्या होगा। तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या, तो सबसे पहले इसको आपको ध्यान रखना है। ये हमसे कह रहा है कि तीन अंकों की सबसे छोटी जो स्मॉलेस्ट नंबर होती है वो वन के पीछे दो जीरो होती है। उसके बाद कह रहा है इसमें यदि सबसे छोटा विषम अंक जोड़ दिया जाए तो सबसे छोटा जो ऑड नंबर होता है, विषम संख्या होती है, वो आपकी वन होती है। यदि इसको जोड़ दिया जाए तो हमारा आंसर वन जीरो वन आ जाएगा, जो हमारा ऑप्शन ए वाला सही है। ठीक है, देखिए अब अगला सवाल है, ये हमसे कह रहा है कि चौदह और चौबीस के बीच की सभी विषम संख्याओं का योग कितना होगा। तो देखिए चौदह जो हमारा फोर्टीन है और जो चौबीस है उसके बीच की आप सभी विषम संख्याएँ लिख लीजिए, ऑड नंबर लिख लीजिए। तो हमारे ऑड नंबर देखिए चौदह के बाद जो आपका आता है वो पंद्रह आता है, पंद्रह के बाद आपका सत्रह आता है, सत्रह के बाद आपका उन्नीस आता है, फिर आपका इक्कीस आता है, फिर आपका तेईस आता है। ये कह रहा है सभी का योग कितना होगा, सभी को जोड़ लीजिए, तीन और एक चार, चार और नौ तेरह, तेरह और सात बाईस, बाईस और पाँच सत्ताईस का सात हासिल आपका दो आ जाएगा, फिर दो और दो आपका चार, चार और दो छः, छः और एक सात, सात और एक आठ, आठ और एक नौ, ठीक है ना। नाइन्टी सेवन जो है हमारा इसका आंसर आ रहा है, ठीक है। तो देखिए अगला जो सवाल है आपका, देखिए उस वाले में आपका शायद ऑप्शन हमारा गलत है, उसमें हमारा जो जोड़ आया है वो तो उसमें आप क्योंकि नाइन्टी फाइव, एट्टी फाइव और सेवेंटी फाइव और सिक्सटी फाइव दे रखा है, आप एक बार करके देख लेना, ठीक है, आपका क्या आंसर आ रहा है, ठीक है। यदि नहीं आ रहा हो तो आप बता देना क्योंकि इसको करेक्ट करा लेंगे। उसके बाद कह रहा है कि पाँच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या, जो आपका ऑप्शन है ये वाला, आपको हमसे कह रहा है कि भाई पाँच अंकों की आपको बड़ी से बड़ी संख्या जो सात से पूरी तरह विभाजित हो जाए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, वो पाँच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या आपको लिख लेनी है, नाइन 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 और नाइन। उसके बाद आपको इसको सेवन से डिवाइड कर लेना है, सेवन वन जा सेवन आपका टू आ गया है, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट आ गया है, और आपका उसके बाद उसके बाद आपका जो आ गया, उसके बाद आपका ये इसमें यहाँ से आपको हो जाएगा सात दूनी चौदह आपका हो जाएगा, फिर यहाँ पाँच आ जाएगा, फिर आपका सात अट्ठे छप्पन हो जाएगा, ठीक है, और उसके बाद आपका तीन आ जाएगा, और फिर आपका नाइन, सात चौक अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस, एक मिनट सॉरी सात पंजे पैंतीस बार जाएगा, चार आपका। तो देखिए आपका जो ये चार है हमारा इसमें क्या है वो मतलब कि ज़्यादा आ रहा है, तो इसका मतलब आपको इसको इसमें से चार घटा लीजिए, क्योंकि आप यदि नाइन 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 में से आपको चार घटा लेंगे तो आपकी वो संख्या सात से पूरी कट जाएगी, तो आपके पीछे नाइन्टी फाइव जो है वो आपका आ जाएगा, जो आपका ये ऑप्शन आपका जो बी वाला है वो आपका सही है, ठीक है स्टूडेंट्स, ठीक है, ओके। तो देखिए उसके बाद हमारा जो क्वेश्चन है उस पर चलिए।
उसके बाद हमारा क्वेश्चन अगला कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी संख्या एक परिमेय संख्या है। तो परिमेय संख्या स्टूडेंट मैंने आपको बताई वो संख्याएँ होती हैं जो हमारे फ्रैक्शन में लिखी हुई होती हैं। तो फ्रैक्शन वाली हमारी नंबर कौन सी होती हैं, तो देखिए जैसे आपका ये शुरू वाला जो ऑप्शन है वो आपको कह रहा है अंडर रूट नाइन। तो अंडर रूट नाइन आपको पता होनी चाहिए, रूट का मतलब होता है उसी की उसी में मल्टीप्लाई करिए। ये मैं सिखाऊंगा जब ये हमारा टॉपिक होगा। तो आपको अंडर रूट जो है नाइन वो थ्री आता है। उसके बाद आपका पाई कह रहा है, पाई का मान जो आपका वो एक इरेशनल नंबर होती है, ठीक है ना, इरेशनल नंबर होती है। उसके बाद आपका under root three upon four ये भी आपका नहीं है, ये वाला, और ये भी आपका इसमें नहीं है। तो आपका जो ऑप्शन नंबर ए है वो आपका सही है, क्योंकि थ्री ही इसमें क्या है वो हमारी परिमेय संख्या है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो देखिए अगला देख लीजिए, अगले क्वेश्चन में कह रहा है कि शून्य है, शून्य क्या है, एक प्राकृतिक संख्या, पूर्णांक, अभाज्य संख्या या विभाज्य संख्या। देखिए शून्य प्राकृतिक संख्या नहीं होती है, क्योंकि मैंने आपको बताया नेचुरल नंबर नहीं होती है, अभाज्य संख्या भी नहीं होती है, विभाज्य संख्या भी नहीं होती है, ये एक पूर्णांक होती है, ये एक इंटीजर होती है। इंटीजर में आपका आपको बताया था उसमें डेफिनेशन लिखी हुई है इंटीजर्स की, तो जिसमें आपको नेगेटिव और पॉजिटिव और जीरो मिलके ये सभी क्या बनाते हैं आपका इंटीजर्स बनाते हैं। ठीक है, अगला देख लीजिए, अगले सवाल में क्या रहा है हमसे, अगला सवाल है कि अभाज्य संख्या सॉरी फोर अपॉन इलेवन का योज्य प्रतिलोम होगा। तो देखिए योज्य प्रतिलोम का मतलब मैंने आपको बताया था कि संख्या के आगे यदि प्लस की होती है तो माइनस लगा देते हैं और माइनस की होती है तो प्लस लगा देते हैं। तो आपका चार अपॉन ग्यारह है, फोर अपॉन इलेवन है, तो आपका इसका आंसर क्या आएगा स्टूडेंट, माइनस के फोर अपॉन इलेवन। ठीक है, मुझे लगता है आप समझ गए होंगे। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। तो देखिए इसके बाद हमारा जो सवाल है वो हमसे कह रहा है फिफ्टीन सवाल, माइनस सात का गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा। तो देखिए माइनस सात का जो गुणात्मक प्रतिलोम है, मैंने गुणात्मक प्रतिलोम आपको बताया कि उसको हम वन अपॉन में कर लेते हैं और अपॉन का होता है तो उसको हम पलट लेते हैं, ठीक है ना। तो लेकिन हमारा वन अपॉन माइनस सेवन इसमें नहीं है, तो इनमें से कोई नहीं वाला हमारा ऑप्शन सही है। उसके बाद आपका सिक्सटीन क्वेश्चन है, वो आपको कह रहा है कि माइनस नौ का निरपेक्ष मान। मैंने आपको निरपेक्ष मान का जब पीछे थ्योरी आई थी मैंने बताया था कि माइनस नाइन का आपको निरपेक्ष मान पूछा है तो सीधी सी बात है उसका आपको नौ लिख देना है आँख मीच के, क्योंकि उसका माइनस का साइन हटा देते हैं। प्लस का होता है तो भी प्लस का होता है, माइनस का होता है तो भी प्लस मतलब प्लस का होता है। देखिए उसके बाद आपको कह रहा है सत्रहवें सवाल में कि संख्या माइनस के दो बटे तीन का गुणात्मक प्रतिलोम बताना है। तो मैंने क्या बताया था, हम उसको संख्या को पलट देते हैं, इसका मतलब थ्री को ऊपर कर देंगे, टू को नीचे कर देंगे, माइनस इसी तरीके से रहेगा। तो आपका माइनस के थ्री अपॉइंट टू जो आपका ऑप्शन नंबर डी है वो आपका सही है। तो देखिए आपका अगला जो सवाल है वो आपका कह रहा है कि जीरो पॉइंट तीन, जो आपका एटीन क्वेश्चन है, आपको कह रहा है कि भाई जीरो पॉइंट तीन और आपका एक पाँच दे रखा है और अंडर रूट इलेवन दे रखा है और अंडर रूट थर्टी सिक्स में से आपको कह रहा है अपरिमेय संख्या कौन सी है? तो अपरिमेय से मैंने संख्या आपको वो बताई थी कि जिसका आपका जो हर अंश या हर या डिनोमिनेटर या न्यूमरेटर हमारा पूर्णांक नहीं होता है। तो देखिए आपको इसकी जो हमारे पास जीरो पॉइंट तीन है, इसको आप थ्री अपॉइंट टेन भी आप लिख सकते हैं। उसके बाद पाँच आपका एक इंटीजर होता है, लेकिन अंडर रूट जो इलेवन है वो आपका इंटीजर नहीं है। आपका अंडर रूट जो थर्टी सिक्स है ना, वो भी आपका इंटीजर, क्योंकि अंडर रूट थर्टी सिक्स यदि आप सॉल्व करेंगे तो आपका उसका सिक्स आंसर आएगा, ठीक है ना, क्योंकि सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स होते हैं, तो इसलिए आपका अंडर रूट सिक्स आपका सिक्स आंसर आएगा। तो आपका केवल जो इसमें इलेवन वाला है ये आपका ऑप्शन इसमें अपरिमेय संख्या का है, तो ऑप्शन डी आपका इसमें सही है। उसके बाद कह रहा है उन्नीस क्वेश्चन में आपका उन्नीसवें में अंडर रूट तीन का आपको कह रहा है कि इनमें से क्या है वो। अंडर रूट तीन एक अपरिमेय संख्या, परिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, पूर्णांक है, फिर घन पूर्ण संख्या है। तो देखिए अंडर रूट तीन आपका अपरिमेय संख्या है, ये मैंने आपको थ्योरी में भी उसमें वहाँ करवाया है, ठीक है। उसके बाद देखिए आपका जो ट्वेंटी क्वेश्चन है वो कह रहा है अलका अपने विद्यालय प्रातः नौ बजकर पचास मिनट पर पहुंची तो और शाम को वो दो बजकर चालीस मिनट पर वहाँ से चलती है, तो विद्यालय में उसे कितने टाइम रहना पड़ा ये आपको निकालना है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल होता है, आ जाता है कई बार, और लेकिन आप इसको गलत कर देते हैं। देखिए वो क्या है, वो नौ बजकर पचास मिनट पर, अब देखिए वो अलका अपने विद्यालय प्रातः नौ बजकर पचास मिनट पर वो पहुँची है, ठीक है। अब देखिए वो वहाँ से चल क्या बजे रही है, वो आपका चल रही है दो बजकर चालीस मिनट, दो चालीस पे वो वहाँ से चलती है। तो सबसे पहले आपको एक काम करना है, आप ये जो नौ बज के पचास मिनट है आप इसको दस मान लीजिए, वो दस बजे आप अपने स्कूल में पहुंची। अभी जो ये दे-, दस मिनट है ये आप अपने अलग रखिए, ठीक है ना, इनको आपको अलग रखना है। तो ये दस बजे चली तो दस से बाद में आप देखिए ग्यारह बजे उसका एक घंटा हो गया, बारह दो घंटे, एक तीन घंटे, दो चार घंटे। अब देखिए आपके चार घंटे तो ये पूरे हो चुके हैं, ठीक है ना। अब उसके बाद चार घंटे आपको चालीस मिनट वो और फालतू रही है, तो इसका मतलब चार घंटे चालीस मिनट, लेकिन वो दस मिनट हमने जो वहाँ पे वो छोड़ दिए थे नौ पचास के, वो भी हमको काउंट करने हैं। तो हमारे पास आ गया चार घंटे पचास मिनट, ठीक है ना। बहुत ही सावधानी पूर्वक करना होता है सवाल, थोड़ा ध्यान लगा के, क्योंकि नहीं तो हम लोग इसको बहुत लल्लन टॉप एकदम सवाल होता है, उसको हम लॉलीपॉप सॉरी, और वो च-, हम उसको नंबर ऐसे ही बांट देते हैं, ठीक है। तो देखिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। ओके स्टूडेंट्स, अभी के लिए फिलहाल आज बीस सवाल ही रहने देते हैं। उसके बाद क्योंकि थ्योरी हमारी कल से हम इसकी थ्योरी होगी नहीं, तो इसलिए हम डायरेक्ट सवाल ही कराएंगे। हम जब तक इसके 200 प्लस सवाल आपको नंबर सिस्टम पे ही कराएंगे, तो आपको सबको देखना है, हमारे साथ बने रहना है। और देखिए जितना सपोर्ट आप लोग करेंगे, जितना लाइक आप लोग करेंगे, उतना ज़्यादा हमें मज़ा आएगा पढ़ाने में आपको। और प्लीज़ आप पढ़ें, हम, हम हमारे साथ चलते रहिए कदम से कदम मिलाकर, हम आपको आपकी मंजिल तक ज़रूर पहुँचाएंगे। तो दीजिए मिस्टर सौमित को इजाज़त, उसके बाद मिलेंगे फिर से आपको नेक्स्ट वीडियो में, जो आप इसके आप एंड स्क्रीन पर देख सकते हैं। तब तक के लिए गुड बाय।